जैसा कि आपकी स्क्रीन पे दिख रहा होगा इंग्लिश क्लास टेंथ। जी हाँ, ये जो आज की वीडियो है ये आप लोगों को जागरूक करने के लिए है, क्योंकि हो सकता है पिछली बार की तरह इस बार भी आप लोग समस्या में आ सकते हैं, क्योंकि इंग्लिश क्लास टेंथ की जो इंग्लिश की बुक है वो चेंज हो चुकी है यूपी बोर्ड में। जी हाँ, English UP board class tenth की जो बुक है जो आप लोग पिछली बार यूज़ कर रहे थे वो चेंज हो चुकी है। अगर आप लोग नाइन्थ क्लास से टेंथ क्लास में पास होके गए हो तो आपकी किताबें इंग्लिश की बदल चुकी हैं। इसलिए अगर किसी स्टूडेंट से आप लोगों ने पुरानी किताबें खरीदी हैं जो वो पढ़ रहा है तो बता दूं आप लोग बेकार में उस किताब को पढ़ रहे हो। पिछली बार की तरह कई स्कूल्स में पुरानी किताबें पढ़ाई गई थी जिसको बाद में चेंज कर दिया गया था। इस बार भी ऐसा ना हो जाए तो इसको जानते हुए, समझते हुए और जागरूक होते हुए आप सभी लोगों को नई किताबें ले लेनी है। सबसे बेस्ट बुक जो मार्केट में आप लोगों के सामने मिलने वाली है वो राजीव प्रकाशन की है। इसी की गाइड भी आती है, अगर आप लोग चाहें तो गाइड भी ले सकते हैं। वैसे English class tenth first flight और फुटप्रिंट्स विदाउट फीट, जी हाँ, दो किताबें आपकी किताब चल रही हैं आपके स्कूल में। तो यहाँ पर फर्स्ट फ्लाइट जो कि लिटरेचर टेक्स्ट बुक है और उसके बाद जो फुटप्रिंट्स विदाउट फीट है वो एक सप्लीमेंट्री रीडर के तौर पर पढ़ाई जाएगी आप लोगों को स्कूल में। तो उसका कवर पेज कैसा होगा उसी को मैं यहाँ सामने आपके लिए लेकर आया हूँ ये वीडियो। तो माध्यमिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश प्रयागराज द्वारा स्वीकृत पाठ्यक्रम पर आधारित है, इसलिए आप लोग निश्चिंत रहें। किताब आपकी बदल चुकी है और बदलने के बाद जो किताब आपकी क्लास टेंथ यूपी बोर्ड में इंग्लिश की जो चलने वाली है वो सामने आपकी स्क्रीन पर दिख रही है। राजीव प्रकाशन इसलिए क्योंकि बढ़िया है क्योंकि इसमें इंग्लिश की मीनिंग भी दी है। जी हाँ, बिल्कुल सही है, इंग्लिश के साथ उसकी मीनिंग भी समझाई गई है। तो बिल्कुल इसी तरह की स्क्रीन है। अगला पेज बिल्कुल आप लोगों को इसी तरह दिखाई देगा। माध्यमिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश प्रयागराज द्वारा शैक्षिक सत्र 2021-22 के लिए निर्धारित एनसीईआरटी के नवीनतम पाठ्यक्रम पर आधारित है। Text book based on NCERT बिल्कुल इसी तरह से आप लोगों को मिलेगा। First flight and the second is footprints without feet. जी हाँ, Pankaj Agarwal M A English and history से बीएड किया है, इन्हीं के द्वारा ये किताब थोड़ा सा मेंटेन की गई है, बनाई गई है, लिखी गई है। डॉक्टर राजकुमार त्यागी भी इसमें जो है एज ए एडिटेड बना, बनाए गए हैं। तो माध्यमिक शिक्षा परिषद राजीव प्रकाशन एंड कंपनी प्रयागराज के द्वारा जो है निकली है। इसमें कौन कौन से चैप्टर इस बार आपके कोर्स में शामिल है, बिल्कुल उसी तरह के जो कि सीबीएसई बोर्ड में चलते थे वही सारे चैप्टर्स आपकी इस किताब में मिलेंगे। तो कौन कौन से आइए जान लेते हैं, कैसे मार्किंग होगी, कितने नंबर्स का क्या प्रोज आएगा, कितने नंबर्स का सप्लीमेंट्री आएगा, सब कुछ आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताने जा रहा हूँ। तो prose first chapter the two short answer, sorry जो फर्स्ट फ्लाइट प्रोज और पोएट्री से वो आता है थर्टी फाइव मार्क्स से। तो क्या कुछ होगा इसमें, इसको देख लेते हैं। तो प्रोज से जो 15 मार्क्स आएंगे उसमें पहला जो क्वेश्चन होगा two short answer type questions based on the given prose passage, मतलब पहला क्वेश्चन आप लोगों का पैसेज का होगा, उसी में दो क्वेश्चन होंगे, चार मार्क्स इसके मिलेंगे। उसके बाद one long answer type question होगा, two short answer type question होंगे और उसके बाद चौथा क्वेश्चन इससे related three very short answer vocabulary based होंगे, मैच टाइप क्वेश्चन। जी हाँ, मैच the following type के क्वेश्चंस हो सकते हैं इसी के आधार पर। उसके बाद पोएट्री क्वेश्चन नंबर फाइव हो सकता है, two short answer type questions based on the given poetry extract.
तो यहाँ पर आप लोगों को एक स्टेंजा दिए होंगे, उसका आंसर आप लोगों को लिखने के लिए कहा जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स में बिल्कुल आपके हाई स्कूल के बोर्ड की तरह पुरानी तरह central idea of the any poem given, और उसके बाद अगर नहीं याद करते हैं तो उसके बाद four lines from the any poem prescribe in the syllabus. तो सिलेबस के आधार पर कोई भी पोएम चार लाइन की आप लोग याद करके पेपर में लिख सकते हो। उसके बाद सप्लीमेंट्री बारह मार्क्स का आता है, ध्यान रखिएगा फिफ्टीन मार्क्स प्रोज से होते हैं, एट मार्क्स आप लोगों के पोएट्री से हैं और बारह मार्क्स आप लोगों के सप्लीमेंट्री रीडर से हैं। तो क्या कुछ है सप्लीमेंट्री रीडर में देख लेते हैं। Seventh question two short answer type question होंगे, एट वाले में one long answer type question होगा और उसके बाद नाइन्थ वाला जो क्वेश्चन होगा four very short answer type question होंगे जो कि ट्रू फॉल्स पर बेस होंगे, कंप्लीट और कंप्लीट द सेंटेंसेस पे जो है बेस्ड होंगे। उसके बाद थोड़ा सा ब्रॉड स्पेक्ट्रम समझा देता हूँ। फर्स्ट फ्लाइट, फर्स्ट फ्लाइट मतलब जो आपकी प्रोज है और पोएट्री है, दोनों चीज़ें आपकी बुक में दे दी गई हैं, उसमें कितना कुछ आप लोगों को पढ़ना है। तो पहला चैप्टर सामने आपकी स्क्रीन पे दिख रहा होगा, ए लेटर टू गॉड, यही एक चैप्टर ऐसा है जो आपके पुराने वाले सिलेबस से मैच करेगा। जी हाँ, ए लेटर टू गॉड भगवान को लिखा गया एक पत्र, जी एल फ्यूएंट्स के द्वारा लिखा गया है। उसके बाद second chapter Nelson Mandela, long walk to the freedom, Nelson Rolihlahla, उसके बाद मंडेला, इन्होंने लिखा था। टू स्टोरीज अबाउट फ्लाइंग, तो टू स्टोरीज अबाउट फ्लाइंग यहाँ पर आपकी पोएम भी दे दी गई है, ध्यान रखिएगा। His first flight black aeroplane, और जो लिखी है इसके द्वारा लियाम ऑफ फ्लाइट के द्वारा लिखी गई है, फ्रेडरिक फॉर्सिथ के द्वारा लिखी गई है। फोर्थ में है from the diary of Anne Frank, तो एने फ्रांक ने लिखी है इसको। Question number five, sorry five chapter name जो है द हंड्रेड ड्रेसेस फर्स्ट और हंड्रेड ड्रेसेस सेकेंड, तो ये भी आपके कोर्स में शामिल है इस बार। तो ग्लिम्पसेस ऑफ इंडिया ये भी आप लोगों को पढ़ना है, अ बेकर फ्रॉम गोवा और Coorg and tea from Assam. उसके बाद आपके कोर्स में Mijbil the otter and the ninth chapter madam rides the bus. उसके बाद टेंथ चैप्टर में द सरमोन एट बनारस, तो ये दिया है। उसके बाद लास्ट में इलेवन में द प्रपोजल है, ये भी चैप्टर आपके कोर्स में इंक्लूड किया गया है। पोएट्री में भी आप लोगों के सामने कई कुछ कई चैप्टर्स हैं, डस्ट ऑफ स्नो है, फायर एंड आइस है, a tiger in the zoo है, how to tell when wild animals, the ball poem, ये भी आपके कोर्स में है, अमांडा ये भी कोर्स में है, animals the trees, fog, the tale of custard the dragon and the last one is for Anne Gregory. जी हाँ, ये सभी कुछ आप लोगों को पढ़ने हैं अपनी फर्स्ट वाली बुक में। तो सेकंड बुक में क्या है, सप्लीमेंट्री रीडर में कितना कुछ पढ़ना है, फुटप्रिंट्स विदाउट फीट में कौन कौन से चैप्टर ऐड है, इसको भी थोड़ा देख लेते हैं। The triumph of surgery first chapter है, द थीफ स्टोरी सेकंड है, द मिडनाइट विजिटर थर्ड है, a question of trust fourth है और फुटप्रिंट विदाउट फीट जो कि किताब का ही नाम है, सप्लीमेंट्री रीडर की बुक का ही नाम है, ये भी आपकी कोर्स में शामिल है। द मेकिंग ऑफ साइंटिस्ट और seventh chapter, the necklace eighth chapter, the hack driver और ninth chapter Bholi and the last one is tenth chapter the book that save the अर्थ, ये सभी कुछ आपके कोर्स में शामिल हैं। तो राइटर और जो इनके लेखककार हैं ये सब कुछ दे दिया गया है, राइटर के साथ इनके जो चैप्टर्स नेम है सब कुछ आपकी स्क्रीन पे दिखाई दे रहा होगा। सेक्शन लिटरेचर फर्स्ट फ्लाइट में यहाँ पर पूरा बेसिक डिटेल्स दे दी गई कि पेज नंबर पे कौन सा चैप्टर है। तो अ लेटर टू गॉड आप लोगों को इलेवेंथ पेज में मिलेगा, dust of snow twenty six page पे, फायर एंड आइस ये आप लोगों को मिल जाएगा थर्टी पेज नंबर पे, Nelson Mandela long walk to the freedom thirty four पे है, और टाइगर टू द जू ये आप लोगों को फोर्टी नाइन पेज पे मिलेगा। जी हाँ, एक ध्यान रखिएगा बात को, आपके सामने स्क्रीन पे जो दिख रहा है इसमें एक पोएम और एक लिटरेचर पोर्शन दिया गया है, इसलिए कंफ्यूज होने की कोई आवश्यकता नहीं है। प्रोज और पोएट्री एक ही किताब में है, उसके बाद सप्लीमेंट्री अलग किताब में है। इसी तरह से आप लोगों को दिखाई देगा, सब कुछ आपकी स्क्रीन पे है। डाउट बिल्कुल होना नहीं चाहिए। अगर कोई डाउट फिर भी बना हुआ है आपके दिमाग में तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर पूछें। आपका डाउट क्लियर करने के लिए मैं वीडियो बनाता हूं। और कहीं पर भी आपको पढ़ाई से रिलेटेड कोई भी चीज़ पूछनी हुआ करें आप जरूर पूछा करें, कमेंट करके पूछा करें, आप लोगों को रिप्लाई जरूर आएगा। पूरी वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपके भी स्कूल में ऐसी तैयारी हो रही है, पुरानी किताबों से पढ़ाई हो रही है, तो आप लोग अपने स्कूल में इस वीडियो को बता सकते हैं। धन्यवाद।